नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों Jrf Hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई चार पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने वैचारिक पृष्ठभूमि के बारे में बहुत सारी चीज़ें कर ली थी, जिसमें हमने बहुत से टॉपिक्स अपने इससे पहले कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो इकाई चार के नाम से हमारी जो प्लेलिस्ट बनी है उसको आप देख सकते हैं। तो इसमें इससे पहले हमने भारतेंदु और हिंदी नवजागरण के बारे में पढ़ लिया था, जो हमारा पिछला लेक्चर था। आज हम पढ़ेंगे इसमें महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की, और सबसे पहले हम जान लेते हैं इसमें महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण के बारे में। अगर हम बात करें देखिए महावीर प्रसाद द्विवेदी की, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के बाद इनका नाम प्रमुखता से लिया जाता है और इन इन्हीं के नाम से देखते हैं हम कि पूरे के पूरे युग का प्रवर्तन माना जाता है, जो द्विवेदी युग जिसको कहा जाता है। ठीक है, तो देखिए महावीर प्रसाद द्विवेदी का जो जन्म कब हुआ था, ये हुआ था अठारह में और इनकी मृत्यु कब मानी जाती है उन्नीस सौ अठतीस में। तो कई बार इनको कालक्रम अनुसार रखने को कहा जाता है, तो इसलिए इनकी जो डेट्स हैं, इनकी जो जन्म तिथियां हैं वो भी आपको पता होनी चाहिए। तो ये तो था महावीर प्रसाद द्विवेदी के जन्म और मृत्यु। और इसके अलावा आप देखते हैं कि जब भी महावीर प्रसाद द्विवेदी का जिक्र होता है तो वहाँ पर सरस्वती पत्रिका का जिक्र अपने आप में ही हो जाता है। तो 1903 से 1920 तक ये जो सरस्वती पत्रिका थी उसके संपादक रहे हैं। और सरस्वती पत्रिका से रिलेटेड यूजीसी नेट की परीक्षा में ही नहीं बल्कि हिंदी से संबंधित आप कोई भी परीक्षा देते हैं तो वहाँ पर इनसे रिलेटेड प्रश्न जरूर बनता है। तो चलिए अब देख लेते हैं हम हिंदी नवजागरण के संबंध में महावीर प्रसाद द्विवेदी की क्या भूमिका रही और कौन-कौन सी चीज़ें जो महत्वपूर्ण थी जो इन्होंने आपको नवजागरण में देखने को मिलती है इनके संबंध में। तो यहाँ पर दिखा देखिए लिखा गया है कि हिंदी नवजागरण के क्षेत्र में महावीर प्रसाद द्विवेदी का योगदान अविस्मरणीय माना जाता है। तो जनता द्वारा इन्हें आचार्य की उपाधि मिली थी। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि जनता के द्वारा इन्हें कौन सी उपाधि मिली थी, गुरु की, आचार्य की, है ना, या समाज सुधारक की। तो इसमें आचार्य की उपाधि से इनको नवाजा गया था और ये जनता द्वारा इनको उपाधि मिली थी। ठीक है, तो तभी तो इनको आप देखते हैं कि आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी भी कहते हैं और पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी भी इनको कहा जाता है। ठीक है, भारतेंदु से मिली नवजागरण की चेतना को उन्होंने अब उन्होंने और मजबूती प्रदान की। जो देखिए भारतेंदु युग में क्या हो गया था कि भारतेंदु ने जो नवजागरण के लिए बहुत ज़्यादा प्रेरित कर दिया था लोगों को, जैसे कि हमने पीछे वाले लेक्चर में भारतेंदु के संबंध में पूरा का पूरा पढ़ लिया था कि उन्होंने उनसे जो नवजागरण की चेतना उनको जो मिली थी, है ना, उसको महावीर प्रसाद द्विवेदी ने क्या किया और ज़्यादा मजबूत किया और उसमें उन्होंने क्या किया, उसको और ज़्यादा प्रखरता प्रदान करने की कोशिश महावीर प्रसाद द्विवेदी की द्वारा की गई है।
आगे है देखिए कि 1902 से 1920 तक इन्होंने सरस्वती पत्रिका का संपादन किया है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मैं इसको कहूँगा, क्योंकि कई बार इस तरीके से आपने देखा होगा कि प्रश्न पूछा जा सकता है कि आपका जो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी थे, इन्होंने सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन कब से कब तक किया है। तो ये 1903 से 1920 तक ये इसके संपादक रहे हैं। और सरस्वती पत्रिका का जो प्रथम संपादक किसको माना जाता है ये भी आपको पता होना चाहिए। और इसके ऊपर हमने इससे पहले एक लेक्चर तैयार कर लिया है, है ना। तो जब हम पहली ही चीज़, पहला ही लेक्चर था हमारा वो शायद, उसमें हमने इनको अच्छे तरीके से विस्तार से discuss किया हुआ है इस चीज़ को, तो आप वहाँ से भी इस चीज़ को देख सकते हैं। और ये कॉमन सी चीज़ें हैं और इसमें आप चिंतामणि घोष, श्याम सुंदर दास, इनका नाम भी आता है इसमें, तो वो कब से कब तक हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। और सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन पहले कहाँ से होता था और बाद में इसको कहाँ से प्रकाशित करवाया गया था, ये भी अपने आप में एक प्रश्न बनता है, इसको भी आप याद कर लीजिएगा। अगर आपको नहीं मालूम तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए कि जिसके माध्यम से इन्होंने नवजागरण के संबंध में अपने विचारों को आगे बढ़ाया। तो कहा यह जाता है कि जो सरस्वती पत्रिका थी उसके जरिए इन्होंने क्या है, जो अपने विचार थे उनको आगे बढ़ाया और हिंदी नवजागरण में जो सरस्वती पत्रिका इनकी मानी जाती है उसका अहम योगदान माना जाता है। उनके द्वारा हिंदी के लिए किए गए कार्य को शुक्ल जैसे प्रमुख साहित्यकारों ने भी सराहा और इस प्रकार अपने विचार अभिव्यक्त किए हैं। तो देखिए जो काम महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने किया है ना नवजागरण के संबंध में, उस कार्य को न सिर्फ नवजागरण के संबंध में बल्कि हिंदी भाषा से रिलेटेड या खड़ी बोली हिंदी से रिलेटेड जो इनके कार्य सराहनीय रहे हैं, जो शुक्ल जैसे जो समृद्ध आलोचक थे है ना, वो भी क्या है, वो भी इनकी प्रशंसा करते नजर आते हैं। और इनके जो विचार हैं देखिए किस तरीके से इन्होंने अभिव्यक्त किए हैं। शुक्ल के अलावा मुंशी प्रेमचंद ने भी इनके ऊपर चीज़ें कही हैं, रामविलास शर्मा जी ने भी कही हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो है वो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के बारे में क्या कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए लिखा यह गया है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण में देखिए हिंदी गद्य के निर्माण में द्विवेदी जी के ऋण को स्वीकार करते हुए आचार्य शुक्ल क्या कहते हैं। तो देखिए इन्होंने क्या माना है कि जो गद्य के निर्माण में द्विवेदी जी क्या है उसके हम ऋणी हैं। देखिए आगे लिखते हैं कि पर जो कुछ हुआ वही बहुत हुआ और उसके लिए हमारा हिंदी साहित्य पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी का सदा ऋणी रहेगा। व्याकरण की शुद्धता और भाषा की सफाई के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं, द्विवेदी जी ही थे। तो ये अपने आप में देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये पंक्ति है। कई बार आपने देखा होगा कि यूजीसी नेट की परीक्षा में इस तरीके की पंक्तियां पूछी जाती हैं कि या ये किसके संबंध में है या फिर ये किसने कही हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों को भी आपने याद रखना है और किस संबंध में उसको कहा गया है ये चीज़ भी, ये इस तरीके का प्रश्न भी बनता है। तो शुक्ल जी ने ये कहा है कि इनकी जो व्याकरण की शुद्धता और भाषा की सफाई के जो इनको क्या माना जाता है, प्रवर्तक माना जाता है। आगे वो लिखते हैं देखिए कि यदि द्विवेदी जी न उठ खड़े होते तो जैसी अव्यवस्थित व्याकरण विरुद्ध और उटपटांग भाषा चारों ओर दिखाई पड़ती थी, उसकी परंपरा जल्दी न रुकती। तो इनके कहने का मतलब ये क्या है कि अगर द्विवेदी जी ने थोड़ी बहुत भी ढील बरती होती कि जो भाषा में जो व्याकरण विरुद्ध जो उटपटांग और भाषा हमें दिखाई पड़ती थी वो क्या हमें नहीं दिखनी थी। तो आपने देखा होगा कि सरस्वती पत्रिका का ही जिक्र यहाँ पर बार बार आता है कि वो उसके संपादक थे और वहाँ पर ये कई बार कवियों की जो भाषा को सही करते नजर आते हैं, कई बार उनमें जो दूसरी चीज़ें हैं, है ना, जो संपादक की भूमिका को उन्होंने अच्छे तरीके से उसमें उसका निर्वहन किया था, तो वहाँ पर इन्होंने भाषा को ज़्यादा परिमार्जित करने की कोशिश की और उसमें एक, एक जो सही तरीके से उसको व्यवस्थित करने की इन्होंने कोशिश की है, स्थिरता लाने की कोशिश की है। और स्थिरता शब्द से एक चीज़ और याद आती है दोस्तों कि आपने देखा होगा कि बाल मुकुंद गुप्त और महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के बीच में एक विवाद उत्पन्न हुआ था जो अनिस्थिरता शब्द को लेकर चला था, और ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा बार पूछा जाता है और रिपीट हुआ है। ये पिछली बार आप हिमाचल प्रदेश सेट की परीक्षा हिंदी की जो हुई है उसमें भी इस शब्द का जिक्र हुआ था, इस प्रश्न का कि किस शब्द को लेकर महावीर प्रसाद द्विवेदी और बाल मुकुंद गुप्त के बीच में विवाद उत्पन्न हो गया था, था तो वो था अनस्थिरता शब्द। ठीक है, तो इसलिए और एक चीज़ इन्होंने और भी कही थी बाल मुकुंद गुप्त के संदर्भ में कि, कि एक ही व्यक्ति सबसे अच्छी हिंदी जानता है, वो कौन है, है ना, गुप्त जी हैं, बाल मुकुंद गुप्त। ठीक है, तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो महावीर प्रसाद द्विवेदी के संदर्भ में कही जाती हैं। अब हम देख लेते हैं कि जो कथा सम्राट उपन्यासकार मुंशी प्रेमचंद जी इनके संबंध में क्या लिखते हैं। तो ये लिखते हैं, देखिए, आज हम जो कुछ भी हैं उन्हीं के बनाए हुए हैं। तो देखिए ऐसी पंक्तियां बहुत ही रोचक होती हैं और इनको जानने की जिज्ञासा भी बनी रहती है कि ये किसके लिए कहा गया है। तो यहाँ देखिए इन्होंने इस वाली पंक्ति में कहीं भी जिक्र नहीं किया है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का, लेकिन यहाँ पर देखिए बोला क्या गया है, आज हम जो कुछ भी हैं उन्हीं के बनाए हुए हैं। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी की जगह इन्होंने क्या लिखा है, उन्हीं के बनाए हुए हैं इस पंक्ति में इस तरीके से। तो यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना ज़्यादा है कि ये पंक्तियाँ किसके लिए कही हैं प्रेमचंद जी ने। तो देखिए आज हम जो कुछ भी हैं उन्हीं के बनाए हुए हैं, उन्होंने हमारे लिए पथ भी बनाया और पथ प्रदर्शक का काम भी किया है। मतलब जो हिंदी हम आज के समय में बोल रहे हैं उस हिंदी के लिए उन्होंने मार्ग प्रशस्त किया और उसका रास्ता भी उन्होंने ही बनाया है और लोगों को जो बाद के जो लेखक थे उनका मार्ग उन्होंने प्रशस्त किया है। ठीक है, हिंदी के लिए इन्होंने अपना तन मन धन सब कुछ अर्पित कर दिया। तो ये बात भी किसने कही है, प्रेमचंद ने ही कही है। दो इनके महत्वपूर्ण कथन हैं प्रेमचंद के, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं, इनको हो सकता है परीक्षा में पूछा जाए तो इसको आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट है देखिए, द्विवेदी जी ने समाज के दृष्टिकोण में सुधार लाने का प्रयास किया।
उन्होंने जनसाधारण के दृष्टिकोण से रीतिवादी मानसिकता निकालने व आधुनिक दृष्टिकोण स्थगित करने के लिए लोकवादी रचनाकारों जैसे आपके भारतेंदु और तुलसी को बिहारी और देव जैसे कलावादी कवियों से श्रेष्ठ माना। तो देखिए, ये चीज़ अपने आप में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ पर दो चीज़ें आप समझ रहे हैं। एक तो ऐसा है कि आपका जो भारतेंदु और तुलसी हैं वो क्या हैं, वो आपके लोकवादी हैं, जबकि बिहारी और देव को ये क्या मानते हैं, ये कलावादी कवि माने जाते हैं। और इनसे श्रेष्ठ इन्होंने किसको माना है, भारतेंदु और तुलसीदास जी को माना है। और ऊपर इन्होंने कहा कि द्विवेदी जी ने समाज के दृष्टिकोण में सुधार लाने का प्रयास किया है। नवजागरण की जब हम बात कर रहे हैं तो आप देखते हैं कि राष्ट्रीयता की जो भावना है ये द्विवेदी युग में देखने को मिलती है, द्विवेदी के काव्य में भी देखने को मिलती है, है ना। समाज सुधार की बातें इन्होंने कही हैं, आगे हम वो भी जानेंगे, ठीक है। तो इसलिए हम कहते हैं कि इनका जो सुधार लाने का प्रयास क्या है, माना जाता है। और ये आप आगे देखेंगे कि जनसाधारण के दृष्टिकोण से इन्होंने क्या किया, जो आपकी रीतिवादी मानसिकता थी, जो रीतिकाल में जो सामंती व्यवस्था थी, है ना, जो सामंतवादी जो सोच थी, उस मानसिकता से निकालने का काम इन्होंने बखूबी किया है। हालांकि भारतेंदु हरिश्चंद्र के युग में वो चीज़ हो गई थी, लेकिन जैसे कि हमने पहले ही कहा था कि भारतेंदु हरिश्चंद्र के पश्चात जो नवजागरण के पुरोधा रहे हैं वो कौन हैं, वो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी को ही माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, ये लोकवादी रचनाकारों के लिए क्या मानते हैं कि इनमें भारतेंदु और तुलसी बिहारी और देव से एक तरीके से क्या है, श्रेष्ठ हैं। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि किसने बिहारी और देव जैसे कलावादी रचनाकारों को लोकवादी जो तुलसी और भारतेंदु हुए हैं उनसे श्रेष्ठ माना है। तो ये हैं आपके महावीर प्रसाद द्विवेदी जी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कि वे साहित्य को प्रगतिशील मार्ग पर ले गए। तो साहित्य को प्रगतिशील मार्ग पर ले जाने का काम इन्होंने किया है, ऐसा माना जाता है, ठीक है। हालांकि बाद में जो प्रगतिवाद एक अलग तरीके से वाद बन के उभरा, लेकिन कुछ एक पुट जो है वो हमें कहाँ से मिलने प्रारंभ हो जाते हैं, वे हमें द्विवेदी जी से ही मिलने आरंभ होते हैं। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण नाम है और वैचारिक पृष्ठभूमि के अंतर्गत भारतेंदु और महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के जो योगदान है उसको भुलाया नहीं जा सकता। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं इसके पश्चात कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता नामक निबंध में स्त्री शिक्षा का समर्थन व स्त्री पराधीनता का विरोध किया है। तो देखिए जो महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, इनके निबंध, कविताएं और अलग-अलग तरीके से इन्होंने रचनाएं रची हैं, आलोचना, कहानी, अनुवाद, है ना, कविताएं। तो इसमें इन्होंने क्या किया है, इनकी जो एक नामक निबंध इनका कौन सा नामक कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता, ये इनका एक महत्वपूर्ण निबंध माना जाता है, जिसमें इन्होंने क्या किया है, स्त्री शिक्षा का समर्थन किया और स्त्री को जो है पराधीनता का विरोध किया है इन्होंने कि स्त्री जो है पराधीन नहीं होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं और ये वाला जो इनका निबंध है ये भी अपने आप में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसी निबंध से प्रेरित होकर मैथिली शरण गुप्त जी ने क्या किया था, अपने साकेत की रचना की थी। ठीक है, तो वो भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है, यूजीसी नेट के प्रीवियस ईयर पेपर में उसको भी पूछा गया था। ठीक है, और महावीर प्रसाद द्विवेदी की जो सबसे महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है वो संपत्ति शास्त्र मानी जाती है। और इस संपत्ति शास्त्र की भूमिका में देखिए ये क्या लिखते हैं कि इन्होंने जो कुरीतियां थी उनका विरोध किया है, जैसे कि हम पहले भी बात कर रहे थे, सुधार की हम बात कर रहे थे, तो वो संपत्ति शास्त्र की भूमिका में हमें देखने को मिलता है। और इन्होंने क्या किया है, कुरीतियों का विरोध किया तथा वैज्ञानिक चेतना का प्रसार किया। वे आधुनिक ज्ञान अनुशासन के हिमायती थे। ये चीज़ क्या है, ये महावीर प्रसाद द्विवेदी के संदर्भ में कही जाती है। और जितनी भी चीज़ें हैं ये देखिए समाज सुधार की बातें हो रही थी, तो ये हमने भारतीय नवजागरण और हिंदी नवजागरण के संबंध में पहले पढ़ ली थी कि बहुत सारे जो आंदोलन चले है ना, उसमें ये सारी चीज़ें जो समाज सुधार की थी वो हुई हैं। और इन्हीं समाज सुधार की चीज़ों को प्रमुखता से किसने रखा है आगे, आपके महावीर प्रसाद द्विवेदी जी और दूसरे आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र जी प्रमुखता से। तो इसके अलावा भारतेंदु हरिश्चंद्र के जो अन्य कवि हुए हैं उन्होंने भी लिखा है। साथ ही साथ महावीर प्रसाद द्विवेदी या द्विवेदी युगीन जो अन्य कवि हैं उन्होंने भी इस ऊपर नवजागरण को कहीं ना कहीं सहयोग देने की कोशिश की है और समाज को आगे की ओर ले जाने की बात उन्होंने कही है। क्लियर है। द्विवेदी जी अछूत विरोधी थी, सॉरी द्विवेदी जी क्या थे, छुआछूत के विरोधी माने जाते हैं। और सन 1914 में उन्होंने सरस्वती पत्रिका में निम्न जाति के जो व्यक्ति हीरा डोम थे उनकी जो प्रसिद्ध कविता मानी जाती है अछूत की शिकायत प्रकाशित की थी सरस्वती पत्रिका में। तो न सिर्फ अछूत की शिकायत कविता जो 1914 में लिखी गई थी, और बहुत सारे बहुत सारे क्या लगभग सर्वविदित ये है कि सबसे पहली जो इसको कविता माना जाता है दलित कविता। हालांकि पहले जो दलित कवि माने जाते हैं वो रैदास को माना जाता है, लेकिन जो दलित कविता का नाम दिया जाता है सबसे पहले वो अछूत की शिकायत हीरा डोम को माना जाता है। और ये कहाँ पर प्रकाशित हुई थी, सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। तो इस संदर्भ में कहा जाता है कि सरस्वती पत्रिका ने न सिर्फ अछूत की शिकायत को बल्कि और भी जो निबंध हो चाहे कहानियाँ हो जिससे हमें समाज सुधार के, के काम देखने को मिलते हैं उन सबको इन्होंने संपादित किया है ना, उनको परिमार्जित किया। और इस तरीके से जो आपकी सरस्वती पत्रिका थी उसका एक अहम योगदान माना जाता है किसमें, हिंदी नवजागरण में, लोगों को जागृत करने में। ठीक है, तो ये था महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण। चलिए अब हम देख लेते हैं सरस्वती पत्रिका और हिंदी नवजागरण। तो देखिए सरस्वती पत्रिका, जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि इसका बहुत ज़्यादा योगदान माना जाता है। यहाँ पर देखिए लिखा क्या गया है कि जो सरस्वती पत्रिका था पत्रिका थी, इसमें राष्ट्र का नवजागरण से परिचय करवाने में अहम भूमिका मानी जाती है सरस्वती पत्रिका की, कि राष्ट्र का नवजागरण से सबसे अधिक जो परिचय करवाया है वो किसने करवाया है, ये आपकी सरस्वती पत्रिका ने ही करवाया है। दूसरी महत्वपूर्ण चीज जो है सरस्वती पत्रिका के संदर्भ में जो है कि वो है अन्य लेखकों के लिए ये प्रेरणा थी। तो प्रेरणा किस तरीके से, जैसे कि मैंने पहले ही कहा कि जो सरस्वती पत्रिका मानी जाती है, इसमें हमने पहले जो साकेत की बात कही, जो मैथिली शरण गुप्त की रचना मानी जाती है, महाकाव्यात्मक जो कृति है, उसकी प्रेरणा इनको कहाँ से मिली थी, लगभग महावीर प्रसाद द्विवेदी और इनके जो सरस्वती, सरस्वती पत्रिका, खासकर जो इनका कवि की जो उर्मिला विषयक उदासीनता निबंध थी, उससे इसको प्रेरणा मिली है। तो सरस्वती पत्रिका से प्रेरित होकर ही बहुत से लेखकों ने जो खड़ी बोली में लिखना आरंभ किया था, है ना, जो पहले ब्रज भाषा तथा प्राचीन बोली में लिखना आरंभ करते थे, जिन्होंने किया था, उन्होंने बाद में क्या किया, खड़ी बोली में लिखना शुरू कर दिया था, है ना। तो जितने भी अन्य जो लेखक हुए थे उन सभी लेखकों लेखक क्या करते थे, द्विवेदी जी की ही तरह बहुभाषाविद और विद्वान और वैज्ञानिक दृष्टि को महत्व देने वाले लेखक माने जाते हैं। तो ये चीज़ अपने आप में ही महत्वपूर्ण है और ये स्वाभाविक भी है कि जब कोई व्यक्ति इतना अच्छा काम करता है तो उससे कोई ना कोई ज़रूर प्रभावित होता है और यही चीज़ महावीर प्रसाद द्विवेदी और सरस्वती पत्रिका से हमें देखने को मिलती है। और इसी पत्रिका के चलते अन्य पत्रिकाओं ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है आपके नवजागरण के संदर्भ में, जिसमें से आपका मर्यादा पत्रिका हो, चाहे प्रभा पत्रिका की बात करें या फिर प्रताप और मातृभूमि, स्त्री दर्पण इत्यादि जो पत्रिकाएं हैं, इनका भी महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है हिंदी नवजागरण के संदर्भ में। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए इसके संदर्भ में कि जो द्विवेदी युग में उनके अलावा किन किन जो प्रमुख कवि थे उनका योगदान रहा है, तो ये भी अपने आप में कई बार हो सकता है पूछा जा सकता है। तो इसके अलावा इन हिंदी गद्य को जो प्रौढ़ता एवं परिमार्जन प्रदान करने वाले लेखकों में जो प्रमुख नाम माना जाता है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी है इसमें, है ना। तो जो पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी हुए हैं, देखिए उनके प्रसिद्ध आपने देखा भी होगा उनकी जो कहानियां हैं, है ना, और उसने कहा था, इनकी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कहानी है जो प्रथम विश्व विश्व युद्ध पर आधारित है, ठीक है, और ये सच्चे प्रेम के ऊपर लिखी गई है और साथ ही साथ राष्ट्र प्रेम के ऊपर भी इसमें बात कही गई है। इनकी भाषा क्या है, सरल और व्यंजनापूर्ण रही है, बीच बीच में हास्य और व्यंग्य भी देखा जाता है आपका किसमें, पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी के काव्य में। दूसरा जो महत्वपूर्ण नाम आता है इसमें देखिए, ये आता है आपका अध्यापक पूर्ण सिंह, जिनको सदा सरदार पूर्ण सिंह के नाम से भी जाना जाता है। इनका जो गद्य माना जाता है वो उदात्त और सजीव है, है ना। पढ़ते समय वर्ण वस्तु का बिंब सामने आ जाता है, प्रवाह और ओज तो इनकी पंक्तियों के साथ बहता चलता है। तो ये चीज़ किसके संदर्भ में है, गणेश जो आपके अध्यापक पूर्ण सिंह है, गणेश शंकर विद्यार्थी और शिव पूजन सहाय। तो शिव पूजन सहाय जिनको बाबू शिव पूजन सहाय भी कहा जाता है, इनका जो गद्य वैविध्य है वो भी क्या है, संयमित माना जाता है, ठीक है।
तो इसके अलावा चंडी प्रसाद हृदयेश इत्यादि हैं। ये महत्वपूर्ण नाम है जिन्होंने जो आपके हिंदी नवजागरण या द्विवेदी युग में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। और साथ ही साथ जो द्विवेदी युग जी के कारवां को किसने बढ़ाया है, अन्य जो लेखक हुए हैं वो हैं आपके हजारी प्रसाद द्विवेदी, आगे भगवत चरण उपाध्याय, फिर रामविलास शर्मा, राहुल सांकृत्यायन जैसे लेखकों ने इस कारवां को आगे बढ़ाने का काम किया है। तो ये जो महत्वपूर्ण नाम थे सरस्वती पत्रिका और आपका दूसरा हिंदी नवजागरण और इस युग के अन्य प्रमुख कवि और कारवां को आगे ले जाने वाले जो कवि रहे हैं वो कौन-कौन से हैं। तो आप देखते हैं कि द्विवेदी युग के रचनाकारों ने न सिर्फ आपका जो साहित्य बल्कि देश की समस्याओं को उठाया, साथ ही साथ उनका समाधान भी बताया है। ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण मानी जाती है। गद्य लेखन और संपादन में द्विवेदी जी को विशेष सफलता मिली है, ऐसा भी आप कह सकते हैं। इनकी जो प्रमुख कृतियां मानी जाती है, देखिए कान्यकुब्ज हो, अबला विलाप हो, सुमन, काव्य मीमांसा, सॉरी काव्य मंजूषा, या फिर आपका जो कुमार संभव अनुदित आदि इनकी जो प्रमुख रचनाएं मानी जाती हैं। अगर हम बात करें कि जो प्रमुख प्रवृत्तियां कौन-कौन सी रही हैं द्विवेदी युग में, तो इसमें आपका राष्ट्र प्रेम आ जाएगा, नैतिकता आ जाएगा, आदर्शवाद, समाज सुधार इत्यादि जो प्रवृत्तियां यहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें थी जो द्विवेदी युग के संदर्भ में हो सकती थी। और द्विवेदी युग के साथ साथ आपका हिंदी नवजागरण में भी आप इनको शामिल कर सकते हैं। महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण में लगभग दोस्तों इतनी ही चीज़ें महत्वपूर्ण थी। अगर आपको लगता है कि इससे संबंध में और भी चीज़ें हैं तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं। और फिलहाल अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।